सब्स्राइब किजिए हमारी यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस किजिए ताकि आप पास सकें लेटेश्ट टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले दिखने के लिए तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Samsung A71 के Android 12 और One UI 4.0 अपडेट के बारे में दोस्तों कि A71 में जो Android 12 और One UI 4.0 का अपडेट है वो आएगा और आएगा तो कब तक आएगा तो वीडियो को अंतल तक देखेगा और लाइक कर दिजेगा इस वीडियो को लाइक टार्ग इनको जरूर से प्रेस कर दिजेगा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्यू शराब देख रहे हैं टेक दूस्त पर चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो देखे दोस्तों Samsung 2020 में एक नया अपडेट पॉलिशी लाया था जिसमें जो फ्लेक्सिब डिवाइसेस हैं ज और Samsung A-Series के बारे में गर बात करें तो A51 और A71 भी था जो की काफी अच्छा इसके बाद A52 और A72 आया 2022 में इन डिवाइसेस में भी तीन मेजर अपडेट देखने को मिलेंगे तो Samsung A71 out of the box Android 10 और OneEye 2.0 के साथ लाँच हो था इसके बाद Samsung ने इसमें A2.1 का अपडेट दिया इसके बाद Alt-Z Lite जो फीचर है वो A51 और A71 के साथ ही Samsung ने लाया था दोस्तों इसके बाद Samsung ने 2.5 का अपडेट दिया और फिर A71 में Android 11 का अपडेट आया जो की फर्स्ट Android OS अपडेट है इसके बाद आपको 3.5 का भी अपडेट देखने को मिलेगा तो जो Android 12 है वो सेकेंड मेजर अपडेट है इसके बाद Android 13 तक अपडेट देखने को मिलेगा और कब तक देखने को मिलेगा तो सबसे पहले तो Android 12 का जो अपडेट है वो फ्लेक्सिब डिवाइसेस में आएगा बीटा अपडेट इसके बाद Samsung A-series और A-series में देगा जो की Android 11 की अगर बात करें तो Samsung A71 मई में शेडूल था लेकिन Samsung ने A71 को मार्च के अंदर ही Android 11 का अ अपडेट है वो आपको मार्च 2022 तक देखने को मिलेगा दोस्तों तो देखते हैं Samsung फ्यूचर में क्या करता है और भी अगर कोई न्यू जाती है या फिर अपडेट आता है तो आपको मेरे चैनल पर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइ हंद वन्दे मात्रम